ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ, ਪੀਟੀਸੀ ਵੇਖਣ ਵਾਲੇ ਸਾਡੇ ਸਾਰੇ ਦਰਸ਼ਕਾਂ ਦਾ ਸਵਾਗਤ। ਮਹਾ ਮੁਕਾਬਲਾ 2019 ਲੈ ਕੇ ਹਾਜ਼ਰ ਹਾਂ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਅਮਿਤ ਮਲਹੋਤਰਾ। ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਇਸ ਵੇਲੇ ਦੀ ਇੱਕ ਵੱਡੀ ਸਿਆਸੀ ਖਬਰ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਜੀ ਹਾਂ, ਪੀਟੀਸੀ ਨਿਊਜ਼ ਤੇ ਪੰਜਾਬ 'ਚ ਚੋਣਾਂ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ Narendra modi ਨੇ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡਾ exclusive interview ਦਿੱਤਾ ਹੈ। ਜੀ ਹਾਂ, ਅਖੀਰਲੇ ਗੇੜ ਦੀ VOTING ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ Narendra modi ਦਾ ਵੱਡਾ ਦਾਅਵਾ ਸੁਣਨ ਨੂੰ ਮਿਲਿਆ। ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ Narendra modi ਦਾ ਕਹਿਣਾ ਹੈ ਕਿ ਐਨਡੀਏ ਦੇ ਪੱਖ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦੇਸ਼ 'ਚ 2014 ਤੋਂ ਵੀ ਵੱਡੀ ਵੇਵ ਹੈ, ਵੱਡੀ ਲਹਿਰ ਹੈ। ਕਾਂਗਰਸ ਦੇ ਦਾਅਵੇ ਸਿਰਫ 40 ਸੀਟਾਂ ਤੱਕ ਸਿਮਟ ਕੇ ਰਹਿ ਜਾਣਗੇ, ਕਹਿਣਾ ਹੈ ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ Narendra modi ਦਾ। ਹਾਰ ਵੇਖ ਕੇ ਵਿਰੋਧੀ ਹੁਣ ਮੈਨੂੰ ਛੱਡ ਕੇ ਚੋਣ ਕਮਿਸ਼ਨ ਨੂੰ ਗਾਲਾਂ ਕੱਢਣ ਲੱਗ ਪਏ ਹਨ। ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ Narendra modi ਵਿਰੋਧੀਆਂ ਤੇ ਵੀ ਜੰਮ ਕੇ ਵਰੇ। modi ਦਾ ਕੈਪਟਨ ਅਮਰਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਦੇ ਦਾਅਵਿਆਂ ਦੇ ਉੱਪਰ ਵੀ ਵੱਡਾ ਸਵਾਲ ਵੇਖਣ ਨੂੰ ਮਿਲਿਆ। ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ Narendra modi ਨੇ ਪੁੱਛਿਆ ਕਿ ਜੇਕਰ ਕਿਸਾਨਾਂ ਦੇ ਕਰਜ਼ੇ ਮਾਫ ਹੁੰਦੇ ਤਾਂ ਆਖਰਕਾਰ ਕਿਸਾਨ ਖੁਦਕੁਸ਼ੀਆਂ ਕਰਨ ਨੂੰ ਕਿਉਂ ਮਜਬੂਰ ਹੁੰਦੇ? ਤੇ ਪੰਜਾਬ 'ਚ ਜਿੱਥੇ ਚੋਣਾਂ ਦਾ ਮਾਹੌਲ ਲਗਾਤਾਰ ਭਖਦਾ ਜਾ ਰਿਹਾ, ਸਿਆਸੀ ਪਾਰਾ ਸਿਖਰਲੇ ਪੱਧਰ ਤੇ ਪਹੁੰਚ ਚੁੱਕਿਆ ਹੈ, ਉੱਥੇ ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ Narendra modi ਦੇ ਨਾਲ ਖਾਸ ਗੱਲਬਾਤ ਪੀਟੀਸੀ ਨਿਊਜ਼ ਤੇ ਹੁਣ ਤੁਹਾਨੂੰ ਵਿਖਾਉਂਦੇ ਹਾਂ ਕਿਹੜੇ ਵੱਖ-ਵੱਖ ਮੁੱਦਿਆਂ ਤੇ ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ Narendra modi ਖੁੱਲ੍ਹ ਕੇ ਬੋਲਦੇ ਵਿਖਾਈ ਦਿੱਤੇ। ਪੀਟੀਸੀ ਤੇ modi ਬਿਗ ਐਕਸਕਲੂਸਿਵ ਅੱਜ ਰਾਤ 8:57 ਤੇ।
ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ, ਸਵਾਗਤ ਹੈ ਸਾਡੇ ਸਾਰੇ ਦਰਸ਼ਕਾਂ ਦਾ ਸਾਡੀ ਅੱਜ ਦੀ ਇਸ ਖਾਸ ਪੇਸ਼ਕਸ਼ ਖਬਰ ਖਾਸ। ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਜਿਹੜੀ ਸ਼ਖਸੀਅਤ ਮੌਜੂਦ ਨੇ ਉਹ ਕਿਸੇ ਤਾਰੁਫ਼ ਦੀ ਮੁਹਤਾਜ ਨਹੀਂ, ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਨਾਮ ਹੈ ਸ਼੍ਰੀ Narendra modi, ਦੇਸ਼ ਦੇ ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ। ਸਰ, ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਸਵਾਗਤ ਹੈ।
सत श्री अकाल।
ਪੰਜਾਬ ਤੁਸੀਂ ਫਿਰ ਪਹੁੰਚੇ ਹੋ, 6 ਚਰਨ ਬੀਤ ਚੁੱਕੇ ਨੇ, ਸੱਤਵਾਂ ਚਰਨ ਹੁਣ ਜ਼ਾਹਿਰ ਤੌਰ ਤੇ ਅਖੀਰਲੀਆਂ 59 ਸੀਟਾਂ ਰਹਿ ਗਈਆਂ ਨੇ। ਕਿਸ ਤਰੀਕੇ ਦਾ ਮਾਹੌਲ ਦੇਸ਼ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹੋ?
मैं पूरे देश में भ्रमण करके आ रहा हूं। अगर मैं 2014 की तुलना करूं तो 2014 से भी ज्यादा बड़ा वेव है। 2014 के चुनाव में उस समय की सरकार के खिलाफ देश का गुस्सा था, उसको निकालने के लिए एक आक्रोश था। 2019 के चुनाव में modi को फिर से लाना, बीजेपी एनडीए को फिर से लाना एक प्रकार से प्रो इनकम्बेंसी वेव है। और आपने देखा होगा कि 2-3 चुनाव चरण होने के बाद अचानक विपक्ष के लोगों ने modi को जो गालियां देते थे उसको 50-50 कर दिया। 50% गालियां modi को, 50% ईवीएम को। 4 चरण होने के बाद थोड़ी बहुत गालियां वो इलेक्शन कमीशन को देना शुरू कर दिए। और 6 चरण के बाद कांग्रेस के नेता ये कहते हैं कि 40 सीट से हम ज्यादा जीत जाएं तो क्या modi अपने आप को फांसी पर लटका देंगे? यानी 40 सीट जीतने के बाद कांग्रेस के वरिष्ठ नेता पब्लिकली बोले हैं। तो इन सारी बातों से आप देख सकते हैं कि इस चुनाव में जनता फिर से एक बार एक मजबूत सरकार बनाने के लिए, निर्णायक सरकार बनाने के लिए, देश और दुनिया में भारत का नाम बढ़ाने के लिए, भारत के सामान्य मानवी के जीवन में बदलाव लाने के लिए, गरीब से गरीब का कल्याण करने के लिए, किसानों की जिंदगी बेहतर बने, इन सारे विषयों पर देश में एक अभूतपूर्व विश्वास इस चुनाव में नजर आ रहा है।
आप पंजाब पहले भी आते रहे हैं, गुरदासपुर में एक रैली से आपने शुरुआत की थी, आज आप पंजाब फिर आए हैं, कैसा माहौल नजर आता है? पहले और अब के चुनाव प्रचार में कितना फर्क है?
मैं गुरदासपुर आया तब भी मैं इस मत का था और उसके पहले भी मैं कई बार पंजाब आया हूं। यहाँ जो राज्य सरकार जिस भरोसे से बनी थी, जो वादे किए थे, उन वादों को पूरा नहीं किया। सैकड़ों किसानों ने आत्महत्या की, कर्ज माफी के झूठे वादे किए थे, एक रुपया कर्ज माफी नहीं हुई, बेरोजगारों के लिए बड़ी बड़ी बातें की थी। और ये यहाँ की ऐसा नहीं, ये चीज इन्होंने कर्नाटक में की, ये चीज उन्होंने मध्य प्रदेश में की, ये चीज उन्होंने छत्तीसगढ़ में की, ये चीज उन्होंने राजस्थान में की। तो जनता को बार बार धोखा देते रहोगे तो पंजाब का किसान या पंजाब का मतदाता ऐसा नहीं है कि आप इन झूठी बातों को हर बार स्वीकार कर लें। और इसलिए मैं डे वन से देख रहा हूं, पंजाब में एक जबरदस्त गुस्सा है वर्तमान सरकार के खिलाफ, राज्य सरकार के खिलाफ, और इसलिए उसकी बड़ी से बड़ी और कड़ी से कड़ी सजा इस चुनाव में ये कांग्रेस को भुगतनी पड़ेगी।
करतारपुर कॉरिडोर, करतारपुर साहब का लांघा दुनिया भर में बसते सिखों के लिए एक बड़ा श्रद्धे का विषय रहा है। लगभग 71-72 साल मुल्क आज़ाद को हो गए, करतारपुर साहब उधर रह गया, लोग अरदासें करते रहे। अब जाकर वो खुलने की एक उम्मीद जगी है, आपकी सरकार ने कदम उठाए, उधर से भी काम चल रहा है। क्या लगता है कि आखिर पिछले इतने लंबे समय में ये क्यों नहीं हो पाया, क्यों करतारपुर साहब के कॉरिडोर को?
पहले तो भारत का विभाजन हुआ, उस समय थोड़ी समझदारी होती, थोड़ी संवेदनशीलता होती और करतारपुर साहब का क्या महत्व है इसकी समझ होती, और अगर उन्होंने इस बात को समझ करके किया होता तो करतारपुर साहब वहां जाता ही नहीं।
वो हिंदुस्तान का हिस्सा होता। लेकिन उस गलती को मिटाते मिटाते 72 साल बीत गए। अब शायद गुरु आशीर्वाद से ये काम मेरे जिम्मे आया है और गुरुओं के आशीर्वाद से मैं इस काम को पूरा कर पाऊंगा, ऐसा मुझे लगता है।
1984 सिख दंगे, शायद ऐसा कोई सिख नहीं होगा या वो लोग जो इंसाफ पसंद हो उनको दर्द नहीं हो। आज भी कांग्रेस के लोग कहते हैं जो हुआ सो हुआ। आपकी सरकार आई, सज्जन कुमार को जेल हुई।
ये स्टेटमेंट इनका बड़ा दर्दनाक है। ये गांव पर नमक नहीं एसिड छिड़कने वाला है और ये उनकी मानसिकता का परिचायक है। ये सिर्फ 3 शब्द नहीं है, ये कांग्रेस की मानसिकता का परिचय है, कांग्रेस के अहंकार का परिचय है। और कांग्रेस जो सोचती है, इसी के कारण 35 साल हो गए न्याय नहीं दे रहे थे। कमीशन बनाए, कमेटी बनाए, वादे किए, ये सब किया, ड्रामेबाजी सबकी, न्याय नहीं दिया। मैंने 14 में वादा किया था कि मैं इसको ईमानदारी से काम करूंगा, हमने किया। एक को फांसी तक पहुंचाया है, एक कईयों को उम्र कैद तक पहुंचाया है, बाकियों के न्याय आने की संभावना एक के बाद एक शुरू हुई है। मेरा मत है न्याय मिलना चाहिए, अन्याय कभी भी किसी दुनिया में चल नहीं सकता है। मैंने ईमानदारी से उसकी कोशिश की और करता रहूंगा।
लेकिन कांग्रेस ने कमलनाथ को 1984 के वो भी आरोपी हैं, उनको मुख्यमंत्री बनाया।
उन्होंने पहले पंजाब का प्रभारी बनाया, पंजाब में विरोध हुआ, कांग्रेस चुनाव हार जाएगी डर लगा तो हटा दिया, लेकिन उनकी मानसिकता नहीं बदली। ये हुआ तो हुआ वाला ही है। फिर से उन्होंने चीफ मिनिस्टर बना दिया। उनको कोई बेशर्मी है ही नहीं जी। और इसलिए कांग्रेस के संबंध में पंजाब के लोगों ने ये समझना पड़ेगा।
अभी आप रैली को संबोधित कर कर आए हैं, क्या माहौल लगता है, क्या सबसे बड़ा मुद्दा?
भारतीय जनता पार्टी और अकाली दल का गठबंधन अभूतपूर्व विजय प्राप्त करेगा और दिल्ली में मजबूत सरकार बनाने में पंजाब की बहुत बड़ी भूमिका होगी।
अक्सर कभी किसी प्रधानमंत्री को किसी नेता के पैर छूते हुए नहीं देखा गया। अक्सर हमने नोटिस किया है कि प्रकाश सिंह बादल के Narendra modi पैर छूते हैं, चाहे वो बनारस में गए हों, आज भी वो दृश्य देखने को मिला। आखिर ये गेस्चर एक प्रधानमंत्री कहां से लाते हैं?
देखिए, मेरे जीवन में बहुत प्रारंभिक दिनों में मुझे बादल साहब के साथ काम करने का मौका मिला और उन्होंने बहुत प्यार दिया, एक बच्चे को प्यार देते हैं सब प्यार दिया। और पहले से मेरा उनके प्रति एक श्रद्धा भाव बना हुआ है। अब पीएम बनने से कोई बदल तो जाता नहीं है, वो उन्होंने देश के लिए। दूसरा, आज अगर हिंदुस्तान में देखें, बादल साहब का जितना अनुभव है सार्वजनिक जीवन का, उस बराबरी का दूसरा कोई नेता नहीं है। बादल साहब जैसा किसानों को समर्पित आज देश में नेता नहीं है। देश के किसानों का सबसे बड़ा अगर नेता आज कोई है, किसी जमाने में चौधरी चरण सिंह जी थे, चौधरी देवीलाल जी थे, उनके नाम भी थे, आज सिर्फ और सिर्फ बादल साहब है। और इसलिए उनके जीवन के कारण, उनके समर्पण के कारण और उनका मेरे प्रति प्रेम के कारण बहुत स्वाभाविक मेरे मन में आदर आज भी है, आज भी वैसा ही है। लोग उसको प्रधानमंत्री के रूप में देखते हैं तो अलग बात है, मेरे लिए तो बहुत एक सामान्य जीवन से उन्होंने मुझे प्यार दिया है और कई सालों से, आज बहुत साल हो गए तो वो बना रहा है। मैं उनका बहुत आभारी हूँ।
ਤੁਸੀਂ ਸਾਨੂੰ ਸਮਾਂ ਦਿੱਤਾ ਸਰ ਆਪਣੇ ਬਿਜ਼ੀ ਸ਼ਡਿਊਲ 'ਚ, ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ।
बहुत बहुत धन्यवाद जी, बहुत धन्यवाद।
ਇਹ ਸਨ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਸ਼੍ਰੀ Narendra modi. ਦੇਸ਼ ਤੇ ਦੁਨੀਆ ਦੀ ਖਬਰਾਂ ਲਈ ਜੁੜੇ ਰਹੋ PTC news ਦੇ ਨਾਲ। ਦਿਓ ਇਜਾਜ਼ਤ, ਧੰਨਵਾਦ।
ਤਾਂ ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ Narendra modi ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਸੁਣਿਆ PTC news ਨੂੰ ਦਿੱਤੇ ਆਪਣੇ exclusive interview ਦੌਰਾਨ ਕਿਸਾਨਾਂ ਦੇ ਮੁੱਦੇ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਕਰਤਾਰਪੁਰ ਲਾਂਘੇ ਤੱਕ, 84 ਸਿੱਖ ਕਤਲੇਆਮ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਕੈਪਟਨ ਅਮਰਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਵੱਲੋਂ ਕੀਤੇ ਗਏ ਝੂਠੇ ਵਾਅਦਿਆਂ ਤੱਕ ਹਰ ਮਸਲੇ ਤੇ ਖੁੱਲ੍ਹ ਕੇ ਬੋਲਦੇ ਵਿਖਾਈ ਦਿੱਤੇ ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ Narendra modi. ਇਸ ਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ Narendra modi ਦਾ ਵੱਡਾ ਦਾਅਵਾ ਕਿ ਐਨਡੀਏ ਦੇ ਪੱਖ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦੇਸ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ 2014 ਦੇ ਨਾਲੋਂ ਵੀ ਵੱਡੀ ਲਹਿਰ ਹੈ, ਵੱਡੀ ਵੇਵ ਹੈ। ਖਬਰ ਤੇ ਹੋਰ ਜਾਣਕਾਰੀ ਲਈ ਸਿੱਧਾ ਰੁਖ ਕਰਾਂਗੇ, ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਸਾਡੇ ਸਹਿਯੋਗੀ ਹਰਪ੍ਰੀਤ ਬੰਦੇਸ਼ਾ ਜੁੜ ਚੁੱਕੇ ਹਨ। ਹਰਪ੍ਰੀਤ, ਤੁਸੀਂ ਕਈ ਵੱਖ-ਵੱਖ ਮੁੱਦਿਆਂ ਤੇ ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ Narendra modi ਦੇ ਕੋਲੋਂ ਸਵਾਲ ਪੁੱਛੇ ਤੇ ਸਾਰੇ ਹੀ ਸਵਾਲਾਂ ਦੇ ਬੇਬਾਕ ਹੋ ਕੇ ਜਵਾਬ ਦਿੰਦੇ ਵਿਖਾਈ ਦਿੱਤੇ ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ Narendra modi, ਔਰ ਨਾਲ ਹੀ ਕਹਿੰਦੇ ਵਿਖਾਈ ਦਿੱਤੇ ਕਿ 2014 ਦੇ ਨਾਲੋਂ ਵੀ ਵੱਡੀ ਵੇਵ ਹੈ, ਵੱਡੀ ਲਹਿਰ ਹੈ ਬੀਜੇਪੀ ਦੇ ਪੱਖ ਦੇ ਵਿੱਚ।
ਬਿਲਕੁਲ ਅਮਿਤ, ਜਿਸ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਨਾਲ ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਇਹ ਗੱਲਬਾਤ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤੀ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇੱਕ ਚੀਜ਼ ਬਹੁਤ ਸਾਫ਼ ਕੀਤੀ ਕਿ ਜਦੋਂ ਇਹ ਚੁਣਾਵ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਇਆ ਤਾਂ ਉਸ ਦੌਰਾਨ ਉਹਨਾਂ ਤੇ ਜਿਹੜੇ ਆਰੋਪ ਸਨ ਉਹ ਵੱਖਰੇ ਸਨ, ਤੇ ਜਿਵੇਂ ਜਿਵੇਂ ਚੁਣਾਵ ਆਖਰੀ ਚਰਨ ਵੱਲ ਵੱਧ ਰਿਹਾ ਹੈ, EVM ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਹਰ ਚੀਜ਼ ਤੇ ਮੁੱਦਾ ਚੁੱਕ ਕੇ ਵਿਪਕਸ਼ ਉਹਨਾਂ ਤੇ ਹਮਲਾ ਕਰਨ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਤੇ ਨਾ ਕਿਤੇ ਤਸਵੀਰ ਬਿਲਕੁਲ ਸਾਫ਼ ਕਰ ਦਿੱਤੀ ਕਿ ਆਪਣੀ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਪਾਰਟੀ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਕਾਡਰ ਹੈ, ਜੋ ਪਾਰਟੀ ਕੰਮ ਕਰ ਰਹੀ ਹੈ, ਜੋ ਪਾਰਟੀ ਨੇ ਕੰਮ ਕੀਤੇ ਨੇ, ਉਸ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਉਹ ਲੋਕਾਂ 'ਚ ਗਏ ਨੇ ਤੇ ਉਸੇ ਮੁੱਦੇ ਦੇ ਉੱਤੇ ਚੁਣਾਵ ਲੜਿਆ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ ਤੇ ਲੋਕਾਂ ਵੱਲੋਂ ਇੱਕ ਭਰਵਾਂ ਹੁੰਗਾਰਾ ਐਨਡੀਏ ਬੀਜੇਪੀ ਨੂੰ ਮਿਲਦਾ ਹੋਇਆ ਹੈ। ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਸਾਫ਼ ਤੌਰ ਤੇ ਕਹਿਣਾ ਸੀ ਕਿ ਇਹ ਵੇਵ ਉਹ ਤੋਂ ਵੀ ਵੱਡੀ ਏ। ਜਦੋਂ ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਨੇ ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਬਾਅਦ 'ਚ ਵੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਬਿਲਕੁਲ ਲੋਕ ਜਿੱਥੇ ਵੀ ਜਾ ਰਹੇ ਹੈ ਇੱਕ ਭਰਵਾਂ ਹੁੰਗਾਰਾ ਦੇ ਰਹੇ ਨੇ ਤੇ ਇਹ ਜ਼ਾਹਿਰ ਤੌਰ ਤੇ ਇੱਕ ਵੱਡੀ ਜਿੱਤ ਵੱਲ ਅਸੀਂ ਵਧ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਤੇ ਕਿਤੇ ਨਾ ਕਿਤੇ ਜਿਹੜੀ ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਆਪਣੀਆਂ, ਕਿਉਂਕਿ ਇੰਨਾ ਬਿਜ਼ੀ ਸ਼ਡਿਊਲ ਹੋਣ ਦੇ ਬਾਵਜੂਦ ਜਦੋਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਗੱਲਬਾਤ ਕੀਤੀ ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਇੱਕ ਬਾਡੀ ਲੈਂਗੁਏਜ ਹੁੰਦੀ ਏ ਇੱਕ ਕਿਉਂਕਿ ਇੰਨਾ ਬਿਜ਼ੀ ਸ਼ਡਿਊਲ ਹੋਣ ਦੇ ਬਾਵਜੂਦ, ਇੰਨੀ ਭੱਜ ਦੌੜ ਦੇ ਬਾਵਜੂਦ ਜੋ ਜੋਸ਼ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਸੀ ਉਹ ਜ਼ਾਹਿਰ ਤੌਰ ਤੇ ਤਾਂ ਹੀ ਹੈ ਕਿਉਂਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇੱਕ ਚੀਜ਼ ਸਾਫ਼ ਨਜ਼ਰ ਆ ਰਹੀ ਹੈ ਕਿ ਜੋ ਕੰਮ ਕੀਤੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਆਧਾਰ ਤੇ ਉਹ ਵੋਟ ਮੰਗਣ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ। ਕੈਪਟਨ ਅਮਰਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਤੋਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਸਵਾਲ ਚੁੱਕਿਆ ਕਿ ਕੈਪਟਨ ਅਮਰਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕੱਖ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ, ਕਿਸਾਨ ਅਜੇ ਵੀ ਆਤਮ ਹੱਤਿਆ ਕਰ ਰਿਹਾ। ਤੇ ਇਹ ਗੱਲ ਅਮਿਤ ਕਿਤੇ ਲੁਕੀ ਨਹੀਂ, ਇਹ ਕਾਗਜ਼ੀ ਤੌਰ ਤੇ ਸਾਹਮਣੇ ਵੇ ਕਿ ਪੰਜਾਬ 'ਚ ਲਗਾਤਾਰ ਕਿਸਾਨਾਂ ਦੀਆਂ ਖੁਦਕੁਸ਼ੀਆਂ ਹੋ ਰਹੀਆਂ ਨੇ।
ਬਿਲਕੁਲ
ਉਹ ਸੂਬਾ ਜੋ ਦੇਸ਼ ਦਾ, ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਣਾ ਅੰਨ ਦਾ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡਾ ਹਿੱਸਾ ਦੇ ਰਿਹਾ ਹੈ, ਉਸ ਸੂਬੇ ਦੀ ਇਹ ਆਲਮ ਹੈ ਕਿ ਉੱਥੋਂ ਦਾ ਕਿਸਾਨ ਖੱਜਲ ਖੁਆਰ ਹੋ ਰਿਹਾ ਹੈ, ਧਰਨੇ ਦੇ ਰਿਹਾ ਹੈ ਤੇ ਮਰ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਤੇ ਇਸ ਚੀਜ਼ ਤੋਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਸਾਫ਼ ਕਿਹਾ ਕਿ ਇਹ ਚੀਜ਼ ਨਹੀਂ ਹੋਏਗੀ, ਇਸ ਚੀਜ਼ ਦਾ ਜਵਾਬ ਜਨਤਾ ਚੁਣਾਵ ਜ਼ਰੂਰ ਦੇਗੀ। ਤੇ ਕਿਤੇ ਨਾ ਕਿਤੇ ਇਹ ਸਾਰੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਬਿਲਕੁਲ ਸਾਫ਼ ਕਰ ਗਏ ਕਿ ਚਾਹੇ ਉਹ ਕਰਤਾਰਪੁਰ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਲਾਂਘੇ ਦਾ ਮਸਲਾ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇੱਕ ਸਾਫ਼ ਤੌਰ ਤੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਜੇਕਰ ਉਸ ਦੌਰਾਨ ਧਿਆਨ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ ਹੁੰਦਾ ਤੇ ਕਰਤਾਰਪੁਰ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਲਾਂਘਾ, ਅਸੀਂ ਵੀ ਸਭ ਜਾਣਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਕਰਤਾਰਪੁਰ ਸਾਹਿਬ ਜਿਹੜਾ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਸਾਹਿਬ।
ਬਿਲਕੁਲ।
ਬਿਲਕੁਲ, ਕਈ ਵੱਖ-ਵੱਖ ਮੁੱਦਿਆਂ ਤੇ ਬੋਲਦੇ ਵਿਖਾਈ ਦਿੱਤੇ ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ Narendra modi। ਹਰਪ੍ਰੀਤ, ਤੁਸੀਂ ਬਣੇ ਰਹੋ ਸਾਡੇ ਨਾਲ, ਪਰ ਆਪਣੇ ਦਰਸ਼ਕਾਂ ਨੂੰ ਇੱਕ ਵਾਰ ਮੁੜ ਤੋਂ ਵੱਡੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਦੱਸ ਦਈਏ ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ Narendra modi ਨੇ ਜਿਹੜੀਆਂ ਕੀਤੀਆਂ। ਐਨਡੀਏ ਦੇ ਪੱਖ 'ਚ ਦੇਸ਼ 'ਚ 2014 ਤੋਂ ਵੀ ਵੱਡੀ ਲਹਿਰ ਹੈ ਕਹਿੰਦੇ ਵਿਖਾਈ ਦਿੱਤੇ ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ Narendra modi. ਤਾਂ ਪੰਜਾਬ ਪਹੁੰਚੇ ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ Narendra modi ਨੇ PTC News ਨੂੰ ਚੁਣਿਆ ਆਪਣੇ ਦਿਲ ਦੀ ਗੱਲ ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਜਨਤਾ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਰੱਖਣ ਦੇ ਲਈ। ਜੀ ਹਾਂ, PTC News ਤੇ ਐਕਸਕਲੂਸਿਵ ਤੌਰ ਤੇ ਬੋਲਦਿਆਂ ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ Narendra modi ਨੇ ਕਈ ਅੱਡ-ਅੱਡ ਵਿਸ਼ਿਆਂ ਤੇ ਖੁੱਲ੍ਹ ਕੇ ਗੱਲਬਾਤ ਕੀਤੀ ਹੈ। PTC News ਦੇ ਨਾਲ ਐਕਸਕਲੂਸਿਵ ਗੱਲਬਾਤ ਦੌਰਾਨ ਕੀ ਕੁਝ ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ Narendra modi ਕਹਿੰਦੇ ਵਿਖਾਈ ਦਿੱਤੇ, ਆਓ ਇੱਕ ਵਾਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੁੜ ਤੋਂ ਸੁਣਾਉਂਦੇ ਹਾਂ।
ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ, ਸਵਾਗਤ ਹੈ ਸਾਡੇ ਸਾਰੇ ਦਰਸ਼ਕਾਂ ਦਾ ਸਾਡੀ ਅੱਜ ਦੀ ਇਸ ਖਾਸ ਪੇਸ਼ਕਸ਼ ਖਬਰ ਖਾਸ। ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਜਿਹੜੀ ਸ਼ਖਸੀਅਤ ਮੌਜੂਦ ਨੇ ਉਹ ਕਿਸੇ ਤਾਰੁਫ਼ ਦੀ ਮੁਹਤਾਜ ਨਹੀਂ, ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਨਾਮ ਹੈ ਸ਼੍ਰੀ Narendra modi, ਦੇਸ਼ ਦੇ ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ। ਸਰ, ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਸਵਾਗਤ ਹੈ।
सत श्री अकाल।
ਪੰਜਾਬ ਤੁਸੀਂ ਫਿਰ ਪਹੁੰਚੇ ਹੋ, 6 ਚਰਨ ਬੀਤ ਚੁੱਕੇ ਨੇ, ਸੱਤਵਾਂ ਚਰਨ ਹੁਣ ਜ਼ਾਹਿਰ ਤੌਰ ਤੇ ਅਖੀਰਲੀਆਂ 59 ਸੀਟਾਂ ਰਹਿ ਗਈਆਂ ਨੇ। ਕਿਸ ਤਰੀਕੇ ਦਾ ਮਾਹੌਲ ਦੇਸ਼ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹੋ?
अगर मैं 2014 की तुलना करूं तो 2014 से भी ज्यादा बड़ा वेव है। 2014 के चुनाव में उस समय की सरकार के खिलाफ देश का गुस्सा था, उसको निकालने के लिए एक आक्रोश था। 2019 के चुनाव में modi को फिर से लाना, बीजेपी एनडीए को फिर से लाना एक प्रकार से प्रो इनकम्बेंसी वेव है। और आपने देखा होगा कि 2-3 चुनाव चरण होने के बाद अचानक विपक्ष के लोगों ने modi को जो गालियां देते थे उसको 50-50 कर दिया। 50% गालियां modi को, 50% ईवीएम को। 4 चरण होने के बाद थोड़ी बहुत गालियां वो इलेक्शन कमीशन को देना शुरू कर दिया। और 6 चरण के बाद कांग्रेस के नेता ये कहते हैं कि 40 सीट से हम ज्यादा जीत जाएं तो क्या modi अपने आप को फांसी पर लटका देंगे? यानी 40 सीट जीतने के बाद कांग्रेस के वरिष्ठ नेता पब्लिकली बोले हैं। तो इन सारी बातों से आप देख सकते हैं कि इस चुनाव में जनता फिर से एक बार एक मजबूत सरकार बनाने के लिए, निर्णायक सरकार बनाने के लिए, देश और दुनिया में भारत का नाम बढ़ाने के लिए, भारत के सामान्य मानवी के जीवन में बदलाव लाने के लिए, गरीब से गरीब का कल्याण करने के लिए, किसानों की जिंदगी बेहतर बने, इन सारे विषयों पर देश में एक अभूतपूर्व विश्वास इस चुनाव में नजर आ रहा है।
आप पंजाब पहले भी आते रहे हैं, गुरदासपुर में एक रैली से आपने शुरुआत की थी, आज आप पंजाब फिर आए हैं, कैसा माहौल नजर आता है पहले और अब के चुनाव प्रचार में कितना फर्क है?
मैं गुरदासपुर आया तब भी मैं इस मत का था और उसके पहले भी मैं कई बार पंजाब आया हूं। यहां जो राज्य सरकार जिस भरोसे से बनी थी, जो वादे किए थे, उन वादों को पूरा नहीं किया। सैकड़ों किसानों ने आत्महत्या की, कर्ज माफी के झूठे वादे किए थे, एक रुपया कर्ज माफी नहीं हुई, बेरोजगारों के लिए बड़ी बड़ी बातें की थी। और ये यहाँ किया ऐसा नहीं, ये चीज इन्होंने कर्नाटक में की, ये चीज उन्होंने मध्य प्रदेश में की, ये चीज उन्होंने छत्तीसगढ़ में की, ये चीज उन्होंने राजस्थान में की। तो जनता को बार बार धोखा देते रहोगे तो पंजाब का किसान या पंजाब का मतदाता ऐसा नहीं है कि आपकी इन झूठी बातों को हर बार स्वीकार कर। मैं डे वन से देख रहा हूं, पंजाब में एक जबरदस्त गुस्सा है वर्तमान सरकार के खिलाफ, राज्य सरकार के खिलाफ, और इसलिए उसकी बड़ी से बड़ी और कड़ी से कड़ी सजा इस चुनाव में ये कांग्रेस को भुगतनी पड़ेगी।
करतारपुर कॉरिडोर, करतारपुर साहब का लांघा दुनिया भर में बसते सिखों के लिए एक बड़ा श्रद्धा का विषय रहा है। लगभग 71-72 साल मुल्क आजाद को हो गए, करतारपुर साहब उधर रह गया, लोग अरदासें करते रहे। अब जाकर वो खुलने की एक उम्मीद जगी है, आपकी सरकार ने कदम उठाए, उधर से भी काम चल रहा है। क्या लगता है कि आखिर पिछले इतने लंबे समय में ये क्यों नहीं हो पाया, क्यों करतारपुर साहब के कॉरिडोर को?
पहले तो भारत का विभाजन हुआ, उस समय थोड़ी समझदारी होती, थोड़ी संवेदनशीलता होती और करतारपुर साहब का क्या महत्व है इसकी समझ होती, और अगर उन्होंने इस बात को समझ करके किया होता तो करतारपुर साहब वहां जाता ही नहीं, वो हिंदुस्तान का हिस्सा होता। लेकिन उस गलती को मिटाते मिटाते 72 साल बीत गए। अब शायद गुरु आशीर्वाद से ये काम मेरे जिम्मे आया है और गुरुओं के आशीर्वाद से मैं इस काम को पूरा कर पाऊंगा, ऐसा मुझे लगता है।
1984 सिख दंगे, शायद ऐसा कोई सिख नहीं होगा या वो लोग जो इंसाफ पसंद हो उनको दर्द नहीं हो। आज भी कांग्रेस के लोग कहते हैं जो हुआ सो हुआ। आपकी सरकार आई, सज्जन कुमार को जेल हुई।
ये स्टेटमेंट इनका बड़ा दर्दनाक है।
ये गांव पर नमक नहीं एसिड छिड़कने वाला है और ये उनकी मानसिकता का परिचायक है। ये सिर्फ तीन शब्द नहीं है, ये कांग्रेस की मानसिकता का परिचय है, कांग्रेस के अहंकार का परिचय है। और कांग्रेस जो सोचती है, इसी के कारण 35 साल हो गए न्याय नहीं दे रहे थे। कमीशन बनाए, कमेटी बनाए, वादे किए, ये सब किया, ड्रामेबाजी सबकी, न्याय नहीं दिया। मैंने 14 में वादा किया था कि मैं इसको ईमानदारी से काम करूंगा, हमने किया। एक को फांसी तक पहुंचाया है, एक कईयों को उम्र कैद तक पहुंचाया है, बाकियों के न्याय आने की संभावना एक के बाद एक शुरू हुई है। मेरा मत है न्याय मिलना चाहिए, अन्याय कभी भी किसी दुनिया में चल नहीं सकता है। मैंने ईमानदारी से उसकी कोशिश की और करता रहूंगा।
लेकिन कांग्रेस ने कमलनाथ को 1984 के वो भी आरोपी हैं, उनको मुख्यमंत्री बनाया।
उन्होंने पहले पंजाब का प्रभारी बनाया, पंजाब में विरोध हुआ, कांग्रेस चुनाव हार जाएगी डर लगा तो हटा दिया, लेकिन उनकी मानसिकता नहीं बदली। ये हुआ तो हुआ वाला ही है, फिर से उन्होंने चीफ मिनिस्टर बना दिया। उनको कोई बेशर्मी है ही नहीं जी। और इसलिए कांग्रेस के संबंध में पंजाब के लोगों ने ये समझना पड़ेगा।
अभी आप रैली को संबोधित कर कर आए हैं, क्या माहौल लगता है, क्या सबसे बड़ा मुद्दा?
भारतीय जनता पार्टी और अकाली दल का गठबंधन अभूतपूर्व विजय प्राप्त करेगा और दिल्ली में मजबूत सरकार बनाने में पंजाब की बहुत बड़ी भूमिका होगी।
अक्सर कभी किसी प्रधानमंत्री को किसी नेता के पैर छूते हुए नहीं देखा गया। अक्सर हमने नोटिस किया है कि प्रकाश सिंह बादल के Narendra modi पैर छूते हैं, चाहे वो बनारस में गए हों, आज भी वो दृश्य देखने को मिला। आखिर ये गेस्चर एक प्रधानमंत्री कहां से लाते हैं?
देखिए, मेरे जीवन में बहुत प्रारंभिक दिनों में मुझे बादल साहब के साथ काम करने का मौका मिला और उन्होंने बहुत प्यार दिया, एक बच्चे को प्यार देते हैं सब प्यार दिया। और पहले से मेरा उनके प्रति एक श्रद्धा भाव बना हुआ है। अब पीएम बनने से कोई बदल तो जाता नहीं है, वो उन्होंने देश के लिए। दूसरा, आज अगर हिंदुस्तान में देखें, बादल साहब का जितना अनुभव है सार्वजनिक जीवन का, उस बराबरी का दूसरा कोई नेता नहीं है। बादल साहब जैसा किसानों को समर्पित आज देश में नेता नहीं है। देश के किसानों का सबसे बड़ा अगर नेता आज कोई है, किसी जमाने में चौधरी चरण सिंह जी थे, चौधरी देवीलाल जी थे, उनके नाम भी थे, आज सिर्फ और सिर्फ बादल साहब है। और इसलिए उनके जीवन के कारण, उनके समर्पण के कारण और उनका मेरे प्रति प्रेम के कारण बहुत स्वाभाविक मेरे मन में आदर आज भी है, आज भी वैसा ही है। लोग उसको प्रधानमंत्री के रूप में देखते हैं तो अलग बात है, मेरे लिए तो बहुत एक सामान्य जीवन से उन्होंने मुझे प्यार दिया है और कई सालों से, आज बहुत साल हो गए तो वो बना रहा है। मैं उनका बहुत आभारी हूँ।
ਤੁਸੀਂ ਸਾਨੂੰ ਸਮਾਂ ਦਿੱਤਾ ਸਰ ਆਪਣੇ ਬਿਜ਼ੀ ਸ਼ਡਿਊਲ 'ਚ, ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ।
बहुत बहुत धन्यवाद जी, बहुत धन्यवाद।
ਇਹ ਸਨ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਸ਼੍ਰੀ Narendra modi. ਦੇਸ਼ ਤੇ ਦੁਨੀਆ ਦੀ ਖਬਰਾਂ ਲਈ ਜੁੜੇ ਰਹੋ PTC news ਦੇ ਨਾਲ। ਦਿਓ ਇਜਾਜ਼ਤ, ਧੰਨਵਾਦ।
ਤਾਂ ਦੇਸ਼ ਵਿਦੇਸ਼ 'ਚ ਵਸਦੇ ਪੰਜਾਬੀਆਂ ਤੱਕ ਆਪਣੇ ਦਿਲ ਦੀ ਗੱਲ ਪਹੁੰਚਾਉਣ ਦੇ ਲਈ ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ Narendra modi ਨੇ ਚੁਣਿਆ PTC news. PTC news ਨੇ ਇੱਕ ਵਾਰ ਮੁੜ ਤੋਂ ਸਾਬਤ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਕਿ ਪੰਜਾਬੀਆਂ ਦੇ ਦਿਲਾਂ ਤੱਕ ਜੇਕਰ ਗੱਲ ਪਹੁੰਚਾਣੀ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਇੱਕੋ ਇੱਕ ਚੈਨਲ ਹੈ ਪੀਟੀਸੀ। ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ Narendra modi ਅੱਡ-ਅੱਡ ਵਿਸ਼ਿਆਂ ਤੇ ਖੁੱਲ੍ਹ ਕੇ ਆਪਣੀ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਵਿਖਾਈ ਦਿੱਤੇ। ਅੱਜ ਦੀ ਇਸ ਖਾਸ ਪੇਸ਼ਕਸ਼ 'ਚ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਫਿਲਹਾਲ ਇੰਨਾ ਹੀ, ਮੈਨੂੰ ਦਿਓ ਇਜਾਜ਼ਤ, ਧੰਨਵਾਦ।